भोजपुरी फिल्म नदिया के पार साल 1982 की सबसे सुपर हिट फिल्म रही थी, जिस फिल्म में अभिनेता सचिन ने बेहतरीन अदाकारी निभाई थी आज हम आपको फिल्म के बारे में नहीं बलकि इस फिल्म में चंदन का किरदार निभाने वाले अभिनेता सचिन की बेटी के बारे में बताने डा रहे हैं जो आज कल बलेवुड की जानी मानी अभिनेत्री बन चुकी है, साथ ही काफी खूबसूरत भी लगती है, सचिन का नाम असी के दशक की हिंदी फिल्मों में काफी मशूर रहा था, उस जमाने में सचिन ने एक से बढ़कर एक हिट फिल्में दी थी, वैसे सचिन के फिल्मी कर के बारे में आप जानते ही हैं, पर आप सचिन के परिवार के बारे में नहीं जानते हैं, बता दें कि सचिन ने सुप्रिया से विवाह किया था, जिसके बाद उनके घर एक खूबसूरत बेटी ने जन्म लिया था, जिनका श्रेया नाम रखा गया जो आज पूरे 29 साल की हो